Hello and welcome. Today we will discuss about chapter number 5 of Economic Survey of Haryana. तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। देखिए, आज का जो हमारा डिस्कशन रहेगा हम उसमें देखेंगे how the education and IT sector of Haryana performed in last financial year. देखिए, अ, सबसे पहले हम देखेंगे how the education sector of Haryana performed, और उसमें भी सबसे पहले हम बात करेंगे primary sector and middle sector की। तो जब भी Primary Education की बात आती है तो इसका मतलब है कि हम छोटे बच्चों की बात कर रहे हैं, और जब छोटे बच्चों की बात कर रहे हैं तो उनका सिर्फ कॉग्निटिव या ब्रेन के लेवल पे डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, they are also growing at the level of body, physically भी वो ग्रो कर रहे हैं। तो जब भी गवर्नमेंट्स पॉलिसी बनाती हैं एक वेलफेयर इकॉनमी के अंदर, एक डेमोक्रेटिक स्टेट के अंदर, तो उसमें क्या होता है कि ना ही सिर्फ बच्चों का फिजिकल एस्पेक्ट या कॉग्निटिव एस्पेक्ट पे ध्यान दिया जाए, दोनों एस्पेक्ट ध्यान रखने ज़रूरी हैं। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जितनी भी पॉलिसीज़ होती हैं, either they will support nutritionally, या तो वो न्यूट्रिशनल सपोर्ट स्कीम्स होती हैं बच्चों का जो न्यूट्रिशनल सपोर्ट है ताकि उनका बॉडीली डेवलपमेंट अच्छा हो उसके, या फिर फाइनेंशियल सपोर्ट स्कीम होती हैं। फाइनेंशियल सपोर्ट इसलिए ताकि एजुकेशन जो है वो इतनी महंगी हो गई हो रही है और जो गरीब से गरीब आदमी है उनके बच्चे भी पढ़ लिख सकें। तो इन्हीं चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम देखेंगे कि, अ, which schemes by the government of Haryana performed well and which did not. और इन जो स्कीम्स का मेन जो ऑब्जेक्टिव होता है वो होता है ज़्यादा से ज़्यादा एडमिशन करवाना बच्चों के स्कूल में और उनको रिटेंशन रख पाना, जो ड्रॉप आउट रेट है उसको कम करना। बिकॉज गवर्नमेंट स्कूल में बहुत सारे ऐसे बच्चे आते हैं जो कि सोसाइटी के बहुत ही पुअर सेक्शन से आते हैं। तो क्या होता है, after a certain period of time drop out उनका स्टार्ट हो जाता है स्कूल से, वो स्कूल छोड़ना स्टार्ट कर देते हैं, या तो वो फैमिली को सपोर्ट करने के लिए कोई जॉब करने लग जाते हैं, या फिर मतलब उनके माँ बाप, अ, अफोर्ड नहीं कर पाते, तो ड्रॉप आउट रेट बढ़ जाता है। तो ये जो स्कीम्स हैं एडमिशन रिटेंशन को बढ़ाती हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि how in 2021-22 the mid day meal scheme performed. तो मिड डे मील स्कीम के लिए सेंटर से लगभग, अ, 430 करोड़ रुपए मिले हैं और स्टेट ने इस स्कीम में 340 करोड़ रुपए का कंट्रीब्यूशन किया है। अब ऐसा क्यों? बिकॉज दिस स्कीम जो मिड डे मील स्कीम है, it is a centrally sponsored scheme.
जिसमें 60% जो भागीदारी है फाइनेंशियली वो सेंटर की है और जो 40% है वो स्टेट की है। देखिए, जब भी मैं स्कीम्स की बात करता हूँ तो स्कीम्स आपकी दो टाइप की होती हैं। एक होगी सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम और दूसरी होती है सेंटर सेक्टर स्कीम। तो जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती हैं they are fully, that is 100% funded by the central government, और जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती हैं वो एक पर्टिकुलर रेशियो में सेंटर और स्टेट दोनों के द्वारा फाइनेंशियली सपोर्ट की जाती हैं। तो जो मिड डे मील स्कीम है वो भी एक तरीके की सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और ये स्कीम सरकार इसलिए लाई थी ताकि बच्चों का फिजिकल ग्रोथ भी हो सके और एडमिशन रिटेंशन बढ़ाया जा सके। उसके बाद है तिथि भोजन बेटी का जन्मदिन स्कूल में अभिनंदन। ये स्कीम, ये स्कीम क्या है कि महीने के हर थर्ड ट्यूसडे को उस महीने के अंदर जितनी भी लड़कियों का जन्मदिन आया है उसको सेलिब्रेट किया जाएगा, उनको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाएगा मिड डे मील के अंदर। तो उसके दो फायदे हैं, एक तो क्या है गर्ल एजुकेशन को आ, मतलब बढ़ावा मिल रहा है, ठीक है, और दूसरा क्या है एक तरीके से मतलब हम गर्ल एजुकेशन के लिए यहाँ पे भी एडमिशन रिटेंशन को इस तरीके की स्कीम से बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो ये था आपकी स्कीम तिथि भोजन बेटी का जन्मदिन स्कूल में अभिनंदन। नाम से ही पता चल रहा है कि उनको अभिनंदन किया जाएगा उनका स्कूल में जो लड़कियां हैं उनके जन्मदिन पे। उसके बाद एक और न्यूट्रिशनल सपोर्ट स्कीम haryana के द्वारा चलाई गई है। haryana एक मिल्क प्रोडक्शन में one of the leading state है और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हर स्टूडेंट को डेली लगभग 200 ml sweetened flavoured milk दिया जाता है, ठीक है। ये भी एक न्यूट्रिशनल सपोर्ट स्कीम है। अगली जो है वो भी एक न्यूट्रिशनल सपोर्ट स्कीम है, that is national deworming day मनाया जाता है हर साल। इसके तहत क्या होता है कि छोटे बच्चों के अंदर पेट के अंदर कुछ कीड़े हो जाते हैं और उस चीज़ को, उन वॉर्म्स को डीवॉर्म करने के लिए एल्बेंडाजोल एक टैबलेट दी जाती है और साथ ही साथ आयरन टैबलेट्स। ये टैबलेट्स 1 से 15 साल के बच्चों को आ, मिड डे मील देते टाइम 2 घंटे पहले प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक है। तो ये भी एक तरीके की न्यूट्रिशनल सपोर्ट स्कीम haryana सरकार के द्वारा चलाई जा रही है ताकि बच्चों की Primary एजुकेशन को अच्छे से बढ़ावा दिया जा सके, उनके ओवरऑल ग्रोथ को बढ़ावा दिया जा सके, ठीक है। एंड नेक्स्ट है, as per directions of government of India, fortified atta, oil, salt are being used for preparing mid day meal. Mid day meal को प्रिपेयर करने के लिए फोर्टिफाइड आटा इस्तेमाल किया जा रहा है। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि फोर्टिफाइड फूड्स होते क्या हैं। तो फोर्टिफाइड फूड वो होते हैं जिनमें एडिशनल जो न्यूट्रिशनल वैल्यू है वो मिलाई जाती हो। फॉर एग्जांपल आटे के अंदर आ, किसी विटामिन या प्रोटीन की कमी है तो बाहर से मिला दिया, आयरन की कमी है तो आयरन बाहर से मिला दिया। तो फोर्टिफाइड जो फूड्स होते हैं वो वही होते हैं जिनमें एडिशनल मिनरल या उनकी न्यूट्रिशनल वैल्यू ऐड की जाती हो। इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा यह है कि जो बच्चों के अंदर मेल न्यूट्रिशन है उसको अच्छे से ट्रीट किया जा सकता है। नेक्स्ट स्कीम है वो भी न्यूट्रिशनल सपोर्ट स्कीम है। उसके अंदर uh, पोषण अभियान राष्ट्रीय पोषण माह is celebrated in the month of September to improve nutritional outcomes of the children. जो ये स्कीम है इसको हम नेशनल न्यूट्रिशन मिशन भी बुलाते हैं। 2017 के अंदर प्रधानमंत्री जी द्वारा ये स्टार्ट की गई थी ताकि महिलाओं दैट इज़ वुमेन और चिल्ड्रन के अंदर और वुमेन चिल्ड्रन और एडोलेसेंट्स एडोलेसेंट्स के अंदर जो मेलन्यूट्रिशन है उसको दूर किया जा सके। अब तक तो हमने देखी हैं न्यूट्रिशनल सपोर्ट स्कीम्स, अभी हम देखेंगे फाइनेंशियल सपोर्ट स्कीम्स। तो financial assistance for the school children, number one is one time cash award to the scheduled caste students in class first to eighth. पहली से आठवीं तक के बच्चों को जैसे ही एडमिशन होता है फाइनेंशियल सपोर्ट दी जाएगी। उसका मेन ऑब्जेक्टिव यही है कि जब बच्चा एडमिशन लेता है तो बहुत सारी स्टेशनरी की ज़रूरत पड़ती है। तो जो बच्चे शेड्यूल कास्ट से बिलोंग करते हैं और उनकी माली हालत इतनी अच्छी नहीं है, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए उन बच्चों को ये Financial Assistance दिया जाता है ताकि वो बच्चे ज्योमेट्री पेंसिल वगैरह खरीद सकें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों का एडमिशन और रिटेंशन स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में किया जा सके। उसके बाद है monthly stipend to all SC student from first, और हर महीने अलग से एक मंथली कैश बेनिफिट भी दिया जाता है। और उस स्कीम के तहत फर्स्ट से फिफ्थ क्लास के बॉयज़ को डेढ़ सौ रुपये हर महीने, फर्स्ट से फिफ्थ क्लास की गर्ल्स को दो सौ पच्चीस रुपये, सिक्स टू एट बॉयज़ को दो सौ रुपये और सिक्स टू एट गर्ल्स को तीन सौ रुपये हर महीने दिए जाते हैं। कौन से बच्चों को? SC students class one to eighth. तो ये भी एक तरीके की Financial Assistance स्कीम सरकार के द्वारा चलाई गई है। नेक्स्ट है monthly stipend for BPL and BCA students in class first to eight is also given. तो सिर्फ एससी को नहीं, बीपीएल को भी और जो बीसीए कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनको भी Financial Assistance दी जाती है। नेक्स्ट स्कीम है एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए जिन स्कूलों में मिडिल स्कूल की सुविधा नहीं है और उनको अपने विलेज से दो किलोमीटर या उससे ज़्यादा डिस्टेंस अगर ट्रैवल करना पड़ता है तो उस केस में एससी स्टूडेंट्स को सरकार की तरफ से बाइस्किल के लिए सहायता राशि दी जाती है और वो सहायता राशि डीबीटी के जरिए डायरेक्टली उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है। अब है Secondary Education. देखो, Secondary Education को भी बढ़ावा देने के लिए बहुत सारी स्कीम्स चलाई गई हैं। यहाँ पे भी स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए अलग से बजट सैंक्शन किया गया है सभी सरकारी स्कूलों के जो हाई स्कूल और सेकेंडरी स्कूल हैं उनके लिए। उसके बाद जो practice of conducting monthly assessment test है वो रिप्लेस कर दी गई है बाय स्टूडेंट असेसमेंट टेस्ट, ताकि बच्चों और टीचर्स का टाइम बच सके। ठीक है, Government of Haryana also provided budget for the books for school library. भाई अब जनरली जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वहाँ पे तो लाइब्रेरीज वगैरह अच्छे से मेंटेन्ड होती हैं, सरकारी स्कूलों में इतना ज़्यादा नहीं होती हैं, तो इस चीज़ को प्रमोट करने के लिए सरकार ने बजट अलोकेट किया है। कोविड को ध्यान में रखते हुए सारे एनुअल एग्जाम्स अवसर ऐप के थ्रू लिए गए हैं। अवसर ऐप एग्ज़ाम वगैरह में पूछ सकता है। उसके बाद सरकार के द्वारा सुपर हंड्रेड प्रोग्राम चलाया गया है। ये प्रोग्राम क्या है? इस प्रोग्राम के तहत बच्चों को फ्री कोचिंग दी जाएगी ताकि सरकारी स्कूल के बच्चे भी जो एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं, for example for IIT, NEET वगैरह, उनके लिए कम्पीट कर पाएँ। और इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए चार सेंटर खोले गए हैं फॉर the session 21-22, Karnal, Hisar, Panchkula और रेवाड़ी के अंदर। ठीक है, काफ़ी अच्छी पहल है ये सरकार के द्वारा। Because क्या होता है जनरली जो प्राइवेट स्कूलों के और वेल टू do families के बच्चे वो जल्दी से कोचिंग स्टार्ट कर देते हैं, और जब कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की बात आती है, सरकारी स्कूलों के जो क्रीमी बच्चे हैं जो कि बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, उनमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, वो भी इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते हैं। Because जो एक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम का जो पैटर्न होता है वो थोड़ा सा बोर्ड एग्ज़ाम से डिफरेंट होता है, और इस वजह से जो कोचिंग वाले स्टूडेंट्स हैं वो उस पैटर्न को अडेप्ट कर लेते हैं और सरकारी स्कूलों वाले अडेप्ट नहीं कर पाते हैं। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए सरकार ने ये पहल स्टार्ट की है। उसके बाद है Higher Education. अब Higher Education को भी इम्प्रूव करने के लिए haryana सरकार ने काफ़ी कदम उठाए हैं। देखते हैं क्या क्या। During this year one new government college namely GC Charkhi Dadri has been started. तो government college Charkhi Dadri start किया गया है। निफ्ट जो है इस्टेब्लिश किया जा रहा है पंचकूला के सेक्टर तेईस के अंदर। निफ्ट मतलब national institute of fashion technology, ठीक है, ये स्टार्ट किया जा रहा है by the ministry of textile. उसके बाद ट्रिपल IT establish किया जा रहा है किल्होड गांव के अंदर, डिस्ट्रिक्ट सोनीपत के अंदर। ट्रिपल IT क्या है? Indian Institute of Information Technology. ये आपका मतलब हैदराबाद बेस्ड जो ट्रिपल IT है उसके बेसिस पे अलग अलग ट्रिपल आई टीज एस्टेब्लिश किए जा रहे हैं थ्रू आउट द कंट्री, और उनमें से एक haryana के हिस्से भी आया है जो एजुकेशन सिटी डेवलप की गई है सोनीपत के अंदर, वहाँ पे। नेक्स्ट है गर्ल एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए भी काफ़ी कार्य किए गए हैं। आईटीआई के अंदर जो सीट्स हैं उनमें थर्टी परसेंट रिजर्वेशन गर्ल्स को दिया जाएगा और उनसे कोई भी ट्यूशन फीस चार्ज नहीं की जाएगी गवर्नमेंट आई टी आईज के अंदर। देखो एजुकेशन सेक्टर को हमने देख लिया है भाई, एजुकेशन सेक्टर में क्या-क्या स्टार्ट किया गया haryana के द्वारा। अभी हम देखेंगे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आज के टाइम पे एक बैकबोन है एडमिनिस्ट्रेशन का या गवर्नेंस का। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए haryana गवर्नमेंट ने भी काफ़ी इनिशिएटिव लिए हैं डिजिटाइजेशन को प्रमोट करने के लिए, डिजिटल इंडिया का जो विजन है उसको प्रमोट करने के लिए। सबसे पहले हम देखते हैं ई खरीद स्टार्ट की गई है, जिसके तहत लगभग चालीस हज़ार करोड़ बैंकों को दिए गए हैं। जो किसानों की फसलों का जो पैसा आया है वो ई खरीद सिस्टम के थ्रू बैंक्स को डिसबर्स किया गया है। To provide single point interference to citizens for accessing all government services, emergency helplines, Haryana has started Jan Sahayak M governance initiative. तो ये एक स्कीम स्टार्ट की गई है जिसके तहत जितनी भी गवर्नमेंट सर्विसेज हैं, इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर वगैरह, वो एक इंटरफेस के तहत इकट्ठी की जा रही हैं, जिसको बोला जा रहा है Jan Sahayak M governance initiative. Next है कैशलेसनेस को प्रमोट करने के लिए, डिजिटल जो पेमेंट्स हैं उसको प्रमोट करने के लिए कैशलेस कंसोलिडेटेड पोर्टल लॉन्च किया गया है। देखो इसके फ़ायदे क्या होते हैं कैशलेसनेस के। देखो जितना भी कैश कम होगा इकॉनमी के अंदर उतना ही सरकार को फ़ायदा होता है। देखो जितनी भी ट्रांजैक्शंस होंगी they are within the net of taxation. WiFi hotspots create किए गए हैं ग्राम पंचायत के अंदर। उसके बाद है Haryana real time automated feedback dashboard H R A F D start किया गया है। क्या काम है इसका? It provides online mechanism for getting feedback from citizens on e services provided by the government. सरकार के द्वारा जो ई सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं उनका फीडबैक लिया जाएगा इस H R A F D के तहत कि भाई जो ई सर्विसेज हैं वो आपकी अच्छी हैं या बुरी हैं, ताकि अगर बुरी हैं तो और इम्प्रूव किया जा सके और अच्छी हैं तो उनको और फर्दर इम्प्रूव किया जा सके। नेक्स्ट है science and technology. Science and technology को इम्प्रूव करने के लिए haryana सरकार ने काफ़ी कुछ स्टार्ट किया है। एक स्कीम है पोज स्कीम, जिसके तहत जो बीएससी और एमएससी कर रहे हैं, जो मतलब बेसिक और नेचुरल साइंस में फॉर एग्जांपल फिजिक्स केमिस्ट्री के अंदर अगर वो बीएससी एमएससी कर रहे हैं तो उनको जो Financial Assistance है वो दी जाएगी। Under Haryana science talent search scheme scholarship दी जाती हैं। लगभग साढ़े बारह सौ स्कॉलरशिप haryana जो बोर्ड से बच्चे पास आउट हुए उनको, और ढाई सौ जो सी बी एस ई या आई सी एस ई से जो बच्चे पास स्टार्ट हुए हैं उनको दी जाती हैं, ताकि साइंस को बढ़ावा दिया जा सके। और एस्ट्रोनॉमी को प्रमोट करने के लिए कल्पना चावला मेमोरियल प्लेनेटोरियम स्टार्ट किया गया है ताकि जो साइंटिफिक टेम्पर है बच्चों और जनरल सिटीजन्स के अंदर उसको डेवलप किया जा सके। तो ये था आज का video. Thank you for watching, see you in next video. Thank you.